जय श्री कृष्णा। आइए सुनते हैं भानु सप्तमी व्रत कथा, पूजन विधि एवं महत्व। हिंदू मान्यताओं के अनुसार रथ सप्तमी को सूर्य जयंती के रूप में मनाया जाता है और इस दिन के लिए विशेष पूजा विधि अपनाई जाती है। कहते हैं कि इस दिन स्नान और दान करने से व्यक्ति की सारी मनोकामनाएं पूरी होती हैं। शास्त्रों में सूर्य को ग्रहों का राजा माना जाता है। सूर्य सप्तमी वाले दिन सूर्य देव को खुश करने के लिए आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करना चाहिए और साथ ही व्यक्ति को व्रत भी करना चाहिए। इस दिन इनकी आराधना करने से व्यक्ति की स्मरण शक्ति बढ़ती है और ऐसी मान्यता भी है कि इस व्रत के प्रभाव से स्त्रियों को सुपुत्र की प्राप्ति होती है। पूजा पाठ के साथ साथ व्यक्ति को दान भी जरूर करना चाहिए। आइए जानते हैं इस व्रत कथा के बारे में। पौराणिक कथा के अनुसार पांडवों में सबसे ज्येष्ठ युधिष्ठिर ने भगवान श्री कृष्ण से पूछा कि कलयुग में स्त्रियों को किस व्रत और पूजा से सुपुत्र की प्राप्ति होगी। इस पर भगवान कृष्ण ने एक कथा कही कि प्राचीन काल में इंदुमती नाम की एक वैश्या थी। एक बार उसने ऋषि वशिष्ठ से जाकर पूछा कि मुनिराज, मैंने आज तक कोई धार्मिक कार्य नहीं किया है, लेकिन मुझे मृत्यु के पश्चात मोक्ष की इच्छा है, तो वो मुझे किस प्रकार से प्राप्त होगा। इंदुमती की बात सुनकर वशिष्ठ जी ने उत्तर दिया कि महिलाओं को मुक्ति, सौभाग्य और सौंदर्य देने वाली अचला सप्तमी से बढ़कर कुछ भी नहीं है। इस दिन पूजा और व्रत करने वाली स्त्री को मनचाहा फल मिलता है, इसलिए तुम इस व्रत का विधि पूर्वक पालन करो, इससे तुम्हारा कल्याण होगा। वशिष्ठ जी के कहने पर इंदुमती ने इस व्रत का पालन किया और जब उसकी मृत्यु हुई तो उसे स्वर्ग की प्राप्ति हुई। वहां जाने के बाद वो सभी अप्सराओं की नायिका बन गई। इसी मान्यता के आधार पर इस व्रत का विशेष महत्व माना जाता है। इस दिन प्रसाद के रूप में खीर बनाई जाती है और भगवान को भोग लगाई जाती है।
जैसा कि सभी जानते हैं कि फाल्गुन का महीना चल रहा है और फाल्गुन महीने में सूर्य की आराधना का बहुत महत्व होता है। ऐसे में रविवार के दिन पड़ने वाली सप्तमी तिथि को भानु सप्तमी के नाम से जाना जाता है। शास्त्रों में इस तिथि को बेहद ही शुभ माना गया है। बता दें कि इस बार भानु सप्तमी 26 फरवरी को मनाई जा रही है। इस दिन भगवान सूर्य देव का व्रत और उपासना करने से विशेष फल की प्राप्ति होती है। आइए जानते हैं इसके महत्व और पूजा विधि के बारे में। भानु सप्तमी का हिंदू धर्म में बहुत महत्व माना गया है। ऐसा माना जाता है कि भानु सप्तमी की पूर्व संध्या पर सूर्य देवता ने सात घोड़ों के रथ पर अपनी पहली उपस्थिति दर्ज की थी। भानु सप्तमी पर सूर्य को जल चढ़ाने से बुद्धि का विकास होता है और मानसिक शांति मिलती है। वह व्यक्ति कभी भी अंधा, दरिद्र, दुखी नहीं रहता। सूर्य की पूजा करने से मनुष्य के सब रोग दूर हो जाते हैं। भानु सप्तमी के दिन दान करने से पुण्य बढ़ता है और माँ लक्ष्मी भी प्रसन्न होती हैं। बता दें कि पूर्ण श्रद्धा और विश्वास के साथ यह व्रत करने से पिता और पुत्र में प्रेम बना रहता है। इस दिन सामर्थ्य के अनुसार गरीबों और ब्राह्मणों को दान देना चाहिए। सबसे पहले सुबह ब्रह्म मुहूर्त में स्नान कर व्रती साफ सुथरे कपड़े पहने। इसके बाद सूर्य को जल चढ़ाने के लिए एक तांबे के लोटे में जल लेकर उसमें लाल चंदन या कुमकुम, लाल फूल, चावल और गेहूं के दाने डालकर सूर्य को अर्घ दे। साथ ही इस दौरान सूर्य मंत्रों का जाप करें। जल चढ़ाने के बाद सूर्य की शुभ किरणों का स्वागत करने के लिए अपने घर के सामने सुंदर और रंगीन रंगोली बनाएं। फिर इसके बाद पूर्व या उत्तर दिशा की ओर मुख करके पूजा स्थल पर बैठ जाएं। सूर्यदेव के सामने गाय के घी का दीपक व कपूर जलाएं। सूर्य के सामने बैठकर बिना नमक का व्रत करने का संकल्प लें। संभव हो तो पूरे दिन तांबे के बर्तन का पानी पिएं। पूरे दिन व्रत रखें और फलाहार में नमक न खाएं।
उसके बाद सूर्य देव की चंदन, अक्षत, लाल फूल, धूप आदि से श्रद्धा पूर्वक वह विधि के अनुसार पूजा करनी चाहिए। इस दिन गायत्री मंत्र और आदित्य स्तोत्र का पाठ करना सबसे उचित होता है। पाठ करने के बाद खीर को सूर्य देवता के भोग के रूप में उन्हें अर्पित करें और फिर इस प्रसाद को सभी को बांट दें। पूजा करने के बाद सूर्य देव की दीपक और धूप दीप से आरती करके पूजा को समाप्त करें। फिर बाद में गाय को चारा खिलाएं और अन्य पशु पक्षियों को भी खाने की कोई वस्तु खिलाएं। अपनी इच्छा अनुसार जरूरतमंदों को दान करें। इस विधि से सूर्य देव की पूजा करने से सभी पाप नष्ट होते हैं और जीवन में कभी भी अंधकार नहीं रहता है।